हेलो एवरीवन, सो आज का हमारा टॉपिक है class 8 chapter 11, that is force and pressure. पिछली क्लास में हमने बात कर ली थी कि Force क्या होती है और Force के इफेक्ट्स क्या होते हैं और डिफरेंट टाइप ऑफ फोर्सेस के बारे में हम बात कर रहे थे। एक थी contact force, एक थी non contact force, और contact force के बारे में हम कंप्लीट डिस्कशन कर चुके थे। तो चलिए आगे शुरू करते हैं। अब हम बात करेंगे नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस के बारे में। सबसे पहले इसमें हम पढ़ेंगे magnetic force. हमें पता है कि मैग्नेट जब Force लगाता है तो वो उस ऑब्जेक्ट के कांटेक्ट में आए बिना उसको अट्रैक्ट या रिपेल करता है। The force exerted by any magnetic object is called magnetic force. जो मैग्नेटिक ऑब्जेक्ट Force लगाता है उसको magnetic force बोलते हैं। हमें पता है कि जो मैग्नेट के लाइक पोल्स हैं, एक जैसे पोल्स हैं, similar poles, they repel each other. वो एक दूसरे को क्या करते हैं, रिपेल करते हैं। That is they push each other away. इसका मतलब वो एक दूसरे को क्या करते हैं, पुश करते हैं। जबकि जो अपोजिट पोल्स हैं मैग्नेट के, वो हमेशा एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। इसका मतलब वो एक दूसरे को हमेशा क्या करते हैं, पुल करते हैं, अपनी तरफ खींचते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप, जो ग्रीन एरो है इंडिकेट magnetic force, वो magnetic force को बता रहा है। यहाँ पर क्या हो रही है, अट्रैक्शन हो रही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो पोल है और यहाँ पे जो पोल है वो क्या है, डिफरेंट हैं, तो different poles attract each other. यहाँ पे और यहाँ पर जो पोल हैं वो क्या हैं, सिमिलर हैं, और सिमिलर पोल होने की वजह से उनमें क्या होती है, रिपल्शन होती है। रोटेशन भी देखा होगा आपने, कभी एक मैग्नेट रखा है, दूसरा मैग्नेट लेके आया तो फटाक से घूम के उसके साथ चिपकने की कोशिश करता है, तो वो क्या करेंगे, रोटेट भी करेंगे। सेकेंड जो Force है वो क्या है, electrostatic force. The force exerted by a charged particle is called electrostatic force. आपने हमेशा एक एक्टिविटी को देखा होगा जो हम जो प्लास्टिक स्केल को अपने हेयर्स के साथ रब करके छोटे-छोटे पीसेस को अट्रैक्ट करते हैं, उसके अंदर भी वो बिना कांटेक्ट में जाए उन स्मॉल पेपर पीसेस को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेता है स्केल। तो ऐसी Force जो है उस, वो क्या है, electrostatic force है। तो वो Force जो एक चार्ज्ड पार्टिकल के द्वारा लगाई जाती है उसको बोलते हैं electrostatic force. We know that like charges, एक जैसे चार्जेस ऑलवेज रिपेल, एक दूसरे को हमेशा रिपेल करते हैं और पुश ईच अदर अवे, और एक दूसरे को पुश करते हैं। जबकि जो अपोजिट चार्जेस हैं वो क्या करते हैं, हमेशा अट्रैक्ट करते हैं, मतलब एक दूसरे को अपनी तरफ पुल करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर दोनों पॉजिटिव चार्ज हैं तो दोनों में क्या हो रही है, रिपल्शन हो रही है। अगर दोनों नेगेटिव हैं तो भी उनमें क्या हो रही है, रिपल्शन हो रही है। न्यूट्रल में कोई चार्ज नहीं है तो कोई अट्रैक्शन नहीं होगी, कोई रिपल्शन नहीं होगी। अगर दोनों चार्ज अपोजिट हैं तो दोनों के बीच में आपको अट्रैक्शन देखने को मिलेगी। So this is electrostatic force. जो थर्ड Force है आपकी वो क्या है, gravitational force है।
अच्छा, उसके अंदर जो पिछला था ना, उसमें अगर एक चार्ज है दूसरा अनचार्ज है तो भी आपको उसमें अट्रैक्शन या रिपल्शन देखने को मिलेगी। सो gravitational force, हमें पता है कोई भी चीज़ जो हम ऊपर की तरफ उछालते हैं वो हमेशा नीचे की तरफ आती है। वो नीचे की तरफ क्यों आती है? Due to the force exerted by the earth, that force is known as gravity. तो gravitational force है, it is an attractive force. ये Force कैसी है? अट्रैक्टिव Force है। ये सिर्फ हमेशा अट्रैक्ट करती है, कभी रिपेल नहीं करती है। That is applied by the earth on all the objects. वो Force जो अट्रैक्टिव है नेचर में और अर्थ के द्वारा सभी ऑब्जेक्ट्स पे लगाई जाती है, उसको gravitational force बोलते हैं। It is also called the force of gravity. इसको Force ऑफ ग्रेविटी भी कहा जाता है या सिंपली आप ग्रेविटी भी कहते हैं। That acts upon all the objects that are present on और नियर the earth surface. उन सभी ऑब्जेक्ट्स के ऊपर लगती है जो अर्थ सरफेस के ऊपर हैं या अर्थ सरफेस के नज़दीक हैं। सो जो ग्रेविटी है is a property exhibited by every object present in the universe and not only the earth. तो ग्रेविटी वो प्रॉपर्टी है जो सिर्फ अर्थ के द्वारा धारण नहीं की हुई है, अर्थ की कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी नहीं है, सभी ऑब्जेक्ट्स की है। इस यूनिवर्स में जितने भी ऑब्जेक्ट्स प्रेजेंट हैं सबके अंदर दूसरी चीजों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की प्रॉपर्टी है। इसीलिए जो जितने भी प्लैनेट्स हैं, मून्स हैं, इवन जो सन है, उन सब की अपनी gravitational force है। और सन की gravitational force ज़्यादा होने की वजह से सभी प्लैनेट्स सन के चारों तरफ क्या करते हैं, रिवॉल्व करते हैं। So this is gravitational force. इसके लिए ज़रूरी नहीं कि ऑब्जेक्ट एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आए, जो अर्थ है वो विदाउट कॉन्टैक्ट भी चीज़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेती है। नाउ प्रेशर, जो सेकंड पार्ट था हमारे चैप्टर में वो है pressure. Not only the magnitude of the force but the area upon which it acts also affect the changes it may bring upon an object. तो कितनी Force लग रही है सिर्फ यही अफेक्ट नहीं डालती है उस ऑब्जेक्ट के ऊपर, एक और चीज का अफेक्ट होता है, that is कि कितने एरिया के ऊपर वो Force लग रही है। अगर एरिया कम होगा तो Force ज्यादा लगेगी, तो इफेक्ट ज्यादा देखने को मिलेगा। अभी समझते हैं उस चीज को। The force acting upon a unit area is called pressure. वो Force जो एक यूनिट एरिया पे एक्ट करती है उसको क्या कहा जाता है, प्रेशर कहा जाता है। कि कितनी Force एक यूनिट एरिया, यूनिट मतलब लिमिटेड सा छोटा सा, for example 1 metre square, area क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ करके निकालते हैं तो मीटर स्क्वायर, 1 मीटर स्क्वायर एरिया पे कितनी Force लग रही है वो प्रेशर कहलाता है। Hence the pressure exerted by an object depends upon its surface area. तो प्रेशर जो एक्सर्ट किया गया है किसके द्वारा, किसी भी ऑब्जेक्ट के द्वारा, तो वो किस पे डिपेंड करेगा कि कितने सरफेस एरिया के ऊपर वो Force लगाई गई है। If the surface is small, अगर सरफेस छोटा है तो जो अमाउंट है प्रेशर की वो ज़्यादा होगी, और अगर सरफेस बड़ा है तो जो प्रेशर की अमाउंट है वो कम होगी। इसको समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल की बात करते हैं। आप सबके स्कूल में एक बोर्ड होगा जिसके ऊपर चार्ट्स लगाते हैं हम लोग, क्लास की बैक वॉल के ऊपर जनरली ऐसा बोर्ड प्रेजेंट होता है। अब थंब पिन्स आती हैं, नोटिस कीजिएगा, थंब पिन्स कैसी होती हैं, पीछे ब्रॉड होती हैं और आगे पॉइंटेड सा होता है, और इसको पीछे से पुश करते हैं तो आसानी से उस बोर्ड के अंदर चली जाती है, ग्रीन बोर्ड के अंदर, है ना। अब आपको इसकी जगह क्या लेना है, आपको एक ऑल पिन ले लेनी है। सबने देखी होगी ऑल पिन, पेपर्स को पिन अप करने के काम आती है। यदि आप इस पे ज़्यादा Force लगाएंगे तो चली तो ये भी अंदर जाएगी, लेकिन इससे आपके थंब पे कोई अफेक्ट नहीं होगा, आपको कोई पेन महसूस नहीं होगा और इसका निशान आपके थंब के अंदर बन जाएगा। ऐसा क्यों है? क्योंकि जब आपने इस पे Force लगाई तो इसका एरिया ज़्यादा होने की वजह से आपकी उंगली पे प्रेशर कम पड़ा, जबकि इसका सरफेस एरिया कम होने की वजह से बराबर Force में क्या हो गया, आपके थंब के ऊपर प्रेशर ज़्यादा लगा, तो इसका इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। ठीक है जी। तो प्रेशर का फॉर्मूला क्या बनेगा, pressure will be equal to force upon area. अब इतना रिलेशन तो हमको समझ में आता है कि अगर ऊपर वाली वैल्यू दोनों जगह सेम है, टेन टेन है, कि आपने टेन न्यूटन Force लगाई है दोनों ही केस में, कितनी Force लगाई है दोनों केस में, आपने दोनों केसेस में टेन न्यूटन Force लगाई है, और एरिया अगर इसका फॉर एग्जाम्पल फाइव है और इसका टू है मीटर स्क्वायर, इतना होगा नहीं, लेकिन एग्जाम्पल के तौर पे समझ लेते हैं। तो एरिया नीचे वाला कम हो गया, तो जिसकी वैल्यू नीचे कम होगी, जिसका एरिया कम होगा, उसमें प्रेशर ज़्यादा होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा। इसको काटिए, क्या आएगा, टू न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, इसमें क्या आएगा, फाइव न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो किसमें प्रेशर ज़्यादा लग रहा है, जिसका एरिया कम है उसमें प्रेशर ज़्यादा लग रहा है। तो प्रेशर का फॉर्मूला होता है Force पर यूनिट एरिया। अब आप इसको मॉडिफाई कर सकते हैं, अगर आपको एरिया निकालना है तो एरिया को इधर ले जाइए, प्रेशर को नीचे ले आइए, Force पर यूनिट प्रेशर। अब आपको क्या निकालना है, Force निकालनी है तो क्या कीजिए, प्रेशर इंटू एरिया कर दीजिए, force is equal to pressure into area. तो आप कोई भी चीज़ निकाल सकते हैं, आपको फॉर्मूला मॉडिफाई करना आना चाहिए। Example of relationship between area and pressure. Area और प्रेशर का रिलेशनशिप समझ लेते हैं। प्रेशर क्या होता है, Force पर यूनिट एरिया। तो मान लीजिए कि इसका वेट कितना है, हंड्रेड न्यूटन, ये Force लगा रहा है जमीन की तरफ, इसका वेट कितना है, हंड्रेड न्यूटन। एरिया क्या है, जीरो पॉइंट वन मीटर स्क्वायर, तो प्रेशर कितना लगेगा, थाउजेंड पास्कल। अच्छा, प्रेशर की यूनिट क्या होती है, पास्कल होती है। क्या होती है, पास्कल।
ऐसा यूनिट। तो वेट जो लग रहा है वो 100 न्यूटन है, वो नीचे की तरफ लग रहा है। एरिया कितना है, 0.1 मीटर स्क्वायर है, तो 1000 पास्कल प्रेशर लग रहा है। अब वेट तो उतना ही रहेगा 100 न्यूटन, है ना, लेकिन हमने इसको क्या कर दिया, इसको स्टैंडिंग वर्टिकल पोजीशन में खड़ा कर दिया। एरिया क्या हो गया, एरिया कम हो गया 0.01, देखो फर्क आ गया, 0.1 से 0.01 हो गया, तो प्रेशर 10 टाइम्स ज्यादा हो गया। तो small force, same force, different area, different pressure exert होगा। सेम Force लग रही है, Force जो वेट है वो Force ही अप्लाई कर रहा है, डिफरेंट एरिया पे लग रही है तो डिफरेंट प्रेशर आपको देखने को मिलेगा। A needle has a pointed end, जो नीडल होती है, सुई होती है, उसका पॉइंटेड एंड होता है, that has a very small surface area, और सरफेस एरिया बहुत छोटा होता है। इसीलिए जब एक लार्जर Force उस पर एक्सर्ट की जाती है नीडल के ऊपर, तो वो आसानी से नीडल को वॉल के अंदर पुश कर देती है, क्योंकि एरिया क्या है, कम है। एरिया कम है तो जो Force उसके ऊपर लग रही है उससे प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा। जो शोल्डर बैग्स हैं, आप जो स्कूल बैग लेके आते हैं, उसके जो स्ट्रैप्स हैं वो ब्रॉड होते हैं। ब्रॉड होते हैं तो वो ब्रॉड होने की वजह से आपके शोल्डर के ऊपर जो बैग के वेट की वजह से जो प्रेशर लगना है वो कम हो जाएगा। अगर वो क्या होंगे, पतले होंगे। आपने नोटिस किया होगा अगर आप ज़्यादा सामान लेके हाथ में पॉलीथीन बैग को कैरी कर रहे हैं तो पॉलीथीन बैग ऊपर से क्या होता है, पतला हो जाता है, तो आपके हाथ के ऊपर ज़्यादा Force लग रही होती है। बल्कि अगर आप इसको अपने बैग में डाल के लाएंगे, पॉलीथीन की जगह बैग में डाल के मोटे स्ट्रैप के साथ अपने कंधों पे डालेंगे, तो आपको उतना अपने हाथों के ऊपर, कंधों के ऊपर प्रेशर महसूस नहीं होगा जितना कि पतली स्ट्रिप वाले बैग के साथ महसूस होगा। तो जो शोल्डर बैग्स हैं उनके ब्रॉडर स्ट्रिप्स होते हैं रेदर देन थिन जो स्ट्रैप्स हैं वो होते हैं, in order to minimise the pressure, pressure को कम करने के लिए, that would be exerted on your shoulder of the carrier due to the gravitational force acting upon the bag. तो बैग के ऊपर gravitational force लग रही है तो उसके प्रेशर को रिड्यूस करने के लिए आपके शोल्डर पे वो जो स्ट्रैप्स हैं वो ब्रॉड होते हैं। जो टूल्स हैं जो यूज़ किए जाते हैं कटिंग के लिए, पर्सिंग के लिए, वो हमेशा शार्प एज होते हैं। जितना ज़्यादा शार्प होता है उतना आसानी से काटता है। आपने इसका एग्जाम्पल घर में देखा होगा, एक जो बहुत शार्प नाइफ है वो चीज़ों को आसानी से काट देता है, एक थोड़ा सा जो पुराना नाइफ हो चुका है उसकी शार्पनेस कम हो गई है, वो चीज़ों को काटने में थोड़ी दिक्कत देता है। Because as a person, person would apply a force on the tool, its sharp edges would exert more pressure due to less surface area. Sharp है, पैना है तो सरफेस एरिया कम है तो ज़्यादा प्रेशर लगेगा, अगर शार्प नहीं है सरफेस एरिया ज़्यादा हो जाएगा तो प्रेशर क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। The two tyres of a tractor are wider because it minimize the pressure exerted by the tractor on the ground. Tractor के पिछले टायर कितने ज़्यादा मोटे होते हैं, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ट्रैक्टर का वेट बहुत है। तो अगर वेट ज़्यादा है और टायर पतले होंगे तो वो मिट्टी में तो उधर ही फंस जाएगा ना, क्योंकि प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा, प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा तो वो उस जगह पे फंस जाएगा। चौड़े टायर हैं तो वो आसानी से मिट्टी में नहीं फंसता है। As a result it becomes easier to move the tractor on a muddy field. कीचड़ वाले फील्ड के ऊपर ट्रैक्टर को मूव करना आसान रहता है। Camel can walk easily over the sand. जो कैमल है वो सैंड के ऊपर आसानी से मूव करता है, क्योंकि हमने पढ़ा है उसके जो फीट हैं वो वाइड होते हैं नीचे से, ताकि प्रेशर क्या हो जाए, रिड्यूस हो जाए। अगर वो ज़्यादा वाइड नहीं होंगे तो वो खुद भी मिट्टी में फंसता जाएगा। Human beings on the other hand can not as walk easily on sand as their feet have less surface area and therefore our feet sink in the sand. तो हम उतनी आसानी से मूव नहीं कर पाएंगे जितनी आसानी से कैमल करता है, क्योंकि कैमल के फीट हमारे फीट के मुकाबले वाइडर होते हैं। The pressure exerted by liquids and air, जो प्रेशर लिक्विड और एयर एक्सर्ट करते हैं उसके बारे में देख लेते हैं। Liquid exert a pressure on the walls of the container. जो लिक्विड डाला गया है वो उस कंटेनर की वॉल्स के ऊपर क्या करता है, प्रेशर अप्लाई करता है। In which they are put in. जो प्रेशर है that a liquid exerts on the bottom of the container is dependent upon the height of the liquid in the container. जो प्रेशर है जो लिक्विड एक्सर्ट कर रहा है उस कंटेनर के बॉटम के ऊपर, वो डिपेंडेंट होता है कि लिक्विड की हाइट कितनी है। अगर इस चीज़ को आपको अपने डेली लाइफ एग्जांपल से समझना है तो वाटर टैंक जो होता है जब वो फुल होता है तो जो टैप है, टैप के अंदर फुल स्पीड से, फुल प्रेशर के साथ पानी आता है। जैसे जैसे ऊपर टैंक में पानी कम हो जाता है तो आपने नोटिस किया होगा प्रेशर कम हो जाता है। तो जो प्रेशर लिक्विड एक्सर्ट करता है कंटेनर के बॉटम के ऊपर, वो किस पे डिपेंडेंट होता है कि लिक्विड की हाइट कितनी है। The liquid exert equal pressure on different points on the wall of the container having the same depth. देखिए जी, अगर यहां पर सेम डेप्थ के ऊपर अलग-अलग मैंने होल कर दिए तो सब जगह क्या होगा, सेम प्रेशर देखने को मिलेगा। लेकिन अगर मैंने हाइट अलग-अलग कर दी उन होल्स की, तो जो नीचे है जिसके ऊपर हाइट ज़्यादा है वाटर की, वहां पर हाईएस्ट प्रेशर आपको देखने को मिलेगा और ऊपर लोवेस्ट प्रेशर आपको देखने को मिलेगा। सिमिलरली जैसे लिक्विड प्रेशर एक्सर्ट करता है, ऐसे ही गैस भी प्रेशर एक्सर्ट करती है, लेकिन लिक्विड जहां जहां तक कांटेक्ट में है वहीं पे प्रेशर एक्सर्ट करता है, ऊपर तो करेगा नहीं। लेकिन जो गैस है वो सभी डायरेक्शंस में क्या करती है, प्रेशर एक्सर्ट करती है। Similarly gases also exert pressure on the walls of the container. The molecules of gas of higher kinetic energy. अब काइनेटिक एनर्जी क्या होता है? काइनेटिक एनर्जी होता है the energy possessed by any object due to its motion. वो एनर्जी जो किसी भी ऑब्जेक्ट में उसके मोशन की वजह से होती है उसको काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं। तो जो गैसेस हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, ज़्यादा होती है।
काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होने की वजह से वो बहुत रैंडमली इस कंटेनर के अंदर मूव करेंगे, एक दूसरे को हिट भी करेंगे, कोलाइड करेंगे एक दूसरे के साथ, और इवन वॉल के साथ भी कोलाइड करेंगे, जिससे कि वो बहुत ज़्यादा Force अप्लाई करेंगे। As a result these molecules apply pressure on the walls of the container, और इसी की वजह से जो ये मॉलिक्यूल्स हैं एयर के, ये कंटेनर की वॉल्स के ऊपर प्रेशर एक्सर्ट करेंगे। तो अगर एयर प्रेशर एक्सर्ट करती है तो जो हमारे एटमॉस्फेयर में एयर है क्या वो भी प्रेशर एक्सर्ट करेगी? बिल्कुल करेगी, और उसको किस नाम से जाना जाता है? Atmospheric Pressure के नाम से जाना जाता है। A layer of gases is present around the earth surface. The air present in the atmosphere exerts a pressure on the earth which is called atmospheric pressure. तो हमें पता है कि अर्थ के चारों तरफ एटमॉस्फेयर की लेयर है, उसके अंदर गैसेज हैं, तो वो गैसेज क्या करती हैं? प्रेशर एक्सर्ट करती हैं अर्थ के ऊपर, और उसी को atmospheric Pressure कहा जाता है। The value of atmospheric pressure at the sea level is one lakh one thousand three hundred twenty five pascal. The atmospheric pressure keeps on increasing as we move towards the earth surface. तो जैसे जैसे हम अर्थ सरफेस की तरफ आएंगे atmospheric Pressure बढ़ता जाएगा, क्योंकि ऊपर एयर की हाइट क्या होती जाएगी, जैसे जैसे हम नीचे जाते जाएंगे तो हमारे ऊपर एयर की हाइट बढ़ती जाएगी। और हमने अभी अभी पढ़ा था कि जितनी ज़्यादा हाइट होगी उतना ज़्यादा प्रेशर आपको महसूस होगा। सो, ये क्या है, यूनिट एरिया लिया गया है यहाँ पर सरफेस के, और टॉप ऑफ द एटमॉस्फेयर जहां तक एयर प्रेजेंट है, तो ये जितना भी वेट है एयर का इस एरिया के अंदर वो सारा क्या है, हमारे ऊपर atmospheric Pressure लगता है। सो, जो अमाउंट ऑफ atmospheric Pressure है upon us is quite large, जो हमारे ऊपर atmospheric Pressure लग रहा है वो काफ़ी ज़्यादा है। Due to the large surface area of the atmosphere around the earth, but we do not experience any of its effect. तो हमारे ऊपर लग तो बहुत ज़्यादा atmospheric Pressure रहा है, लेकिन हमें उसको इफेक्ट को क्यों हम महसूस नहीं कर पाते? इसीलिए क्योंकि जो प्रेशर है एयर का इनसाइड आवर बॉडी, हमारी बॉडी के अंदर जो एयर का प्रेशर है वो इक्वल होता है किसके, atmospheric Pressure के। बाहर से जितना atmospheric Pressure लग रहा है उतना ही एयर का प्रेशर हमारी बॉडी के अंदर है। तो जब दोनों जगह से सेम प्रेशर लगेगा तो वो एक दूसरे को क्या कर देगा, कैंसिल आउट कर देगा। There are also fluids present in our body that exerts a pressure inside our body. Hence our body easily obtain a balance with the atmospheric pressure. दोनों जगह प्रेशर बराबर है तो दोनों प्रेशर एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, इसीलिए हमें atmospheric Pressure महसूस नहीं होता।
However sometimes at higher altitudes, जब हम ऊंची हाइट पे जाते हैं, where the atmospheric pressure is low, हमें पता है ऊपर जाएंगे तो atmospheric pressure कम हो जाएगा as compare to that at the earth surface, lower altitudes, nose bleeding occurs. ऊपर जाने के बाद नोज ब्लीडिंग बहुत लोगों को हो जाती है, कॉमन है जी, जब वो हाइयर एल्टीट्यूड्स के ऊपर जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एट दैट टाइम जो हमारा ब्लड प्रेशर है वो हाइयर हो जाता है as compare to atmospheric pressure, और इसी वजह से वो ब्लड हमारी नोज के अंदर से निकलने लग जाता है, ब्लीडिंग होने लग जाती है, क्योंकि हमारी ब्लड वेसल्स के अंदर ब्लड का प्रेशर atmospheric pressure से ज़्यादा हो जाता है, तो वो ब्लड वहां से निकल जाता है। नोजिया कहते हैं इसको। यहां पर समझिए कि यहां पर हाइयर प्रेशर है नीचे की तरफ, atmospheric pressure, ऊपर लोअर है। तो look at all these atoms pressing down on the guy at the bottom of the mountain. Mountain के बॉटम में जो खड़ा है उसके ऊपर एयर पार्टिकल ज़्यादा है तो प्रेशर ज़्यादा है, ठीक है जी। जैसे ही वो ऊपर चढ़ जाएगा वहां पर कम हो जाएंगे एयर के पार्टिकल्स, तो प्रेशर भी उस इंसान के ऊपर रिड्यूस हो जाएगा। So that's all for this chapter. Thank you very much. Take care. God bless you.